वीकेंड का वार में आने वाला है बड़ा ट्विस्ट। चलिए दोस्तों बात करते हैं, क्योंकि पूरा एक मसाले की तैयारी बिग बॉस ने कर दी है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में। इस वक्त एक बहुत बड़ी अपडेट हमारे सामने आ रही है। हमने देखा कि हाल फिलहाल एलविश यादव मुंबई में स्पॉट हुए हैं एंड उनसे बिग बॉस से रिलेटेड सवाल पूछने की भी कोशिश की गई थी, लेकिन उन्होंने कोई खास रिप्लाई किया नहीं। उन्होंने अपने फैंस के साथ फोटोज क्लिक करवाए और उसके बाद वो जो है वहां से चले गए। लेकिन यहाँ पे दोस्तों खबर बहुत बड़ी है और खबर के मुताबिक एलविश यादव और मिस्टर फैजू ये दोनों के दोनों वीकेंड का वार में नजर आने वाले हैं अनिल कपूर के साथ बिग बॉस के स्टेज पर। जी हाँ, और ये जो पुश्तैनी दुश्मनी है, यहाँ से चीजें क्लियर होंगी कि भाई ये आगे कंटिन्यू होने वाली है या इस दुश्मनी पर यहाँ फुल स्टॉप लगेगा। तो ये बहुत एक किस्म से मुझे लगता है कि मोस्ट अवेटेड वीकेंड का वार रहेगा बिग बॉस का, खासकर bigg boss OTT season 3 का, जहां पर एक तरफ एलविश यादव होंगे और टीम 07 को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे मिस्टर फैजू। मिस्टर फैजू यहाँ पे अदनान को सपोर्ट करेंगे और ऑब्वियसली यहाँ पे एलविश यादव lovekesh kataria को सपोर्ट करने के लिए आ रहे हैं। अब ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा दोस्तों कि कितना बोलने दिया जाता है और कितना किसका पक्ष लिया जाता है, क्योंकि बिग बॉस के घर में ऐसा नहीं हो सकता कि आप गए और आपने अपनी मर्जी से कुछ बोल दिया। अगर आप बतौर गेस्ट बनकर जा रहे हो, आपको प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं कि आपको क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। तो देखते हैं भाई एलविश क्या कुछ बोलकर जाते हैं, उनको क्या कुछ कहा जाता है lovekesh kataria को बोलने के लिए और अपनी तरफ से उसमें क्या कुछ ऐड करते हैं। और साथ ही साथ ये जो दुश्मनी है, ये जो Elvish Yadav versus team 07 है, ये इसका क्या जवाब मिस्टर फैजू देंगे, क्योंकि देखा जाए तो इस कंट्रोवर्सी में मिस्टर फैजू इन्वॉल्व नहीं हुए थे, भले ही वो टीम 07 का हिस्सा है, लेकिन सबसे ज्यादा पार्टिसिपेशन जो है यहाँ पे अदनान का ही रहा था दोस्तों इस पूरी कंट्रोवर्सी में। और पहले नंबर पर एक और शख्स है जहां से शुरुआत हुई थी। तो अभी देखते हैं आगे क्या कुछ होता है। कितने एक्साइटेड हैं आप इस वीकेंड का वार के लिए, क्योंकि शूट कल ही होने वाला है। कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।